पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु। आज हम लोग चालीसा काल मनन चिंतन में क्रूस रास्ता का आखिरी स्थान, चौदहवां स्थान पर प्रभु ईसा मसीह का जो शरीर कब्र में रखे जाते हैं, उनके दफन विधि के विषय में मनन चिंतन करेंगे। हम लोग लूकस को सुसमाचार अध्याय तेईस वाक्य पचास से आगे एवं योहन के सुसमाचार अध्याय उन्नीस वाक्य अड़तीस से बयालीस तक हम लोग इसके विषय में मनन चिंतन करते हैं। हम लोग पढ़ते हैं ईसा मसीह के शरीर को वहां पर पास में ऐसे एक कब्र था जहां किसी मृत व्यक्ति को कभी दफनाया नहीं था। वो नया खोदा हुआ एक बाड़ी में खोदा हुआ एक कब्र था। उस कब्र में अरिमतिया का यूसुफ और निकुदेमुस दोनों ने मिलकर क्रूस से प्रभु ईसा मसीह का मृत शरीर को उतारा और दफन विधि किया। इस स्थान पर हम मनन चिंतन करते हुए हमें याद करना है, प्रभु ईसा मसीह को कब्र में इसलिए दफनाया गया, वह हमारे पापों का प्रायश्चित करते हुए क्रूस पर मर गए। उन पापों को मसीह ने दफना दिया है, उन पापों को दफनाया है। जब आज हम लोग बपतिस्मा ग्रहण करते हैं, हम लोग वही विधि करते हैं। रोमियो का पत्र उसके अध्याय छह को पढ़ते हैं। रोमियो का पत्र अध्याय छह, वहां पर हम लोग पढ़ते हैं वाक्य चार, Roman chapter six verse four, हम उनकी मृत्यु का बपतिस्मा ग्रहण कर उनके साथ इसलिए दफनाए गए हैं कि जिस तरह मसीह पिता के सामर्थ्य से मृतकों में से जी उठे हैं, उसी तरह हम भी एक नया जीवन जिए। अर्थात बपतिस्मा का अर्थ पानी में नहाना नहीं, पानी में डुबाना नहीं। हाँ जरूर बपतिस्मा शब्द का अर्थ डूबना होता है। क्या डूबना है? हमारे पापों को मसीह के साथ दफन विधि करना वो है। उसके लिए जल में डूबने का एक चिन्ह मात्र है। वो चिन्ह बताता है मैं मसीह के साथ अपने पापों को दफना दिया, डुबा दिया, पाप में मर गया, मैंने उसको मसीह के साथ दफना दिया, अर्थात खत्म कर दिया।
इसके बाद पानी से बाहर निकलने का उस चिन्ह का अर्थ है मैं मसीह के साथ पुनर्जीवित किया, एक नया व्यक्ति बन गया। तो ईसा मसीह का शरीर को दफनाने का उद्देश्य मानव जाति के पापों को वो डुबाना, नष्ट करना है, वो खत्म किया है। एक अर्थ यही है। इसके बाद तीन दिन के बाद उनका जी उठना, एक नया शरीर के साथ, रूपांतरित शरीर के साथ, महिमान्वित शरीर के साथ उनका जी उठना। उसी प्रकार हमें भी जी उठना है। मसीह में कैसे दफनाना है, मसीह में कैसे जी उठना है। यदि हम लोग इफिसियों का पत्र अध्याय चार वाक्य बाईस से चौबीस तक पढ़ेंगे, Ephesians chapter four verse twenty two to twenty four, वहां पर लिखा है, तो आप लोगों को अपना पहला आचरण और पुराना स्वभाव त्याग देना चाहिए। कुलुस्सियों का पत्र अध्याय तीन वाक्य नौ में भी हम लोग पढ़ सकते हैं। हमारा पुराना स्वभाव और जो पहला आचरण, जो पाप का स्वभाव आचरण को त्यागना है, क्योंकि वह बहकाने वाली दुर्वासनाओं के कारण बिगड़ता जा रहा है। और आगे क्या लिखा है? आप लोग पूर्ण रूप से नवीन आध्यात्मिक विचारधारा अपनाओ। हमें आज पुराना उस स्वभाव, पुराना विचारधारा, वो पाप में जिंदगी को उतार करके फेंकना है, मसीह के साथ उस क्रूस पर लटकाना है, इसके बाद उसको दफनाना है, इसके बाद मसीह के साथ जी उठना है। और आगे वाक्य चौबीस में ये लिखा है, और नवीन स्वभाव धारण करे जिसकी सृष्टि ईसा के ईश्वर के अनुसार हुई है। एक नया स्वभाव, नया मनुष्य बन करके हमें भी जी उठना है। मसीह को इसलिए दफनाया है क्योंकि महिमान्वित शरीर के साथ जी उठने के लिए। वहां पर उनका जीवन खत्म नहीं हुआ, एक नया जीवन शुरू हुआ। बपतिस्मा के द्वारा भी हम यही करते हैं, पुराना जीवन को त्यागना, एक नया व्यक्ति बनकर के जी उठना। यदि इफिसियों का पत्र दिया है दो को, वाक्य एक से बहुत ही सुंदर है वहां, लेकिन हम लोग डायरेक्ट चार में जाते हैं। वाक्य एक से बहुत ही सुंदर है, वो पढ़ करके आना। Ephesians chapter two verse one one verse, लेकिन मैं फोर से पढ़ रहा हूं। ईश्वर की दया अपार है। हम अपने पापों के कारण मर गए थे, किंतु उसने हमें इतना प्यार किया कि उसने हमें मसीह के साथ जीवन प्रदान किया।
उसकी कृपा ने हम लोगों का उद्धार किया। वाक्य सिक्स, सबसे अच्छा उत्तम विश्वास करने लायक एक वाक्य, इफेशियंस टू सिक्स, उसने ईसा मसीह के द्वारा हम लोगों को पुनर्जीवित किया और स्वर्ग में बैठाया। अर्थात एक बपतिस्मा के द्वारा पुराने जीवन को उतार करके फेंकते हैं, मसीह में विश्वास करते हैं, उस समय पर हमें मसीह के साथ स्वर्ग में बिठाता है, नया मनुष्य बनाया, नया विचारधारा, नया सोच, एक पवित्र जीवन हमें दिया। अर्थात बपतिस्मा हमें नया बनाया, नया मनुष्य मसीह बनाया। लेकिन बपतिस्मा के बाद हम लोग बारंबार पाप कर रहे हैं, यही गलत है। बपतिस्मा के द्वारा हमें पवित्र किया, मसीह के साथ पुनर्जीवित किया, मसीह के जो प्रायश्चित बलि हुआ उसका फल हमें उसके द्वारा मिला। लेकिन बपतिस्मे के बाद भी वही कार्य यदि करता है, इसलिए संत पौलुस कुलुस्सियों को लिखते हैं, मसीह ने जो अपने शरीर अर्थात कलीसिया के लिए जो कष्ट झेला है, उसमें जो कमी पड़ गई मैं अपने शरीर में सहन कर रहा हूं। मसीह के उस दुख पीड़ा में कुछ कमी है करके लिखा है। कमी क्या है? हम बपतिस्मा लेने के बाद भी उसी पाप कर रहा है, शैतान की गुलामी में जा रहे हैं। इसके लिए संत पौलुस कहते हैं हमें अपने शरीर में इसलिए सहन करना है, हमें एक निर्णय करना है, एक दृढ़ निश्चय करना है। मेरे जीवन में आज तक जो भी गलत हुआ, पाप हुआ, उसको मैं त्याग देता हूं। एक पाप स्वीकार के द्वारा, विशेष करें चालीसा काल के समय पर एक अच्छा पाप स्वीकार करे और अपने सारे पुराने पापों को मन, वचन, कर्म के द्वारा, सोच विचारों के द्वारा, देखने, सुनने, बोलने के द्वारा जो पाप अपराध हुआ है उसके लिए पश्चाताप करे, पाप स्वीकार करे। उन पापों के लिए हमें भी प्रायश्चित करना है। इस प्रकार हमें अपने शरीर में दुख कष्ट देने का समय है चालीसा काल, ये उपवास और परहेज का समय, हमारे पापों का प्रायश्चित करने का समय।
इस प्रकार पुराने मनुष्य को हमें फेंकना है और एक नया मनुष्य बनकर रहने का निर्णय करना है। चौदहवां स्थान यही हमें बता कर देता है। जैसे ईसा मसीह के शरीर को दफनाया जी उठने के लिए, हमें भी अपने पापों को, अपने पाप में मरा हुआ उस पुराने मनुष्य को मसीह के साथ दफनाना है और मसीह के साथ जी उठ करके एक पवित्रता का, विश्वास का, भक्ति का जीवन जीना है। मसीह से जुड़ करके, अर्थात कलीसिया से जुड़ करके रहना है। मसीह जी उठ के, जी उठा है और स्वर्ग गया है, हमारे लिए स्वर्ग का द्वार खोल करके दिया। आज हमारे लिए स्वर्ग में पिता के दाहिने रहकर उस मध्यस्थ बनकर के हमारे लिए प्रार्थना करने वाला मध्यस्थ है मसीह। हमें मसीह के चरण में जाना है, अपने पाप पुराना उस स्वभाव को त्यागना है। ये निर्णय कीजिए चौदहवां स्थान पर। जैसे मसीह को दफनाया गया, मैं मेरे पुराना स्वभाव, पुराना मनुष्य, पुराना जीवनचर्या, जो बुराइयां जो करके आ रहा है, कमजोरियां मेरे, मैं उसको त्यागने के लिए तैयार हूं और मसीही बन करके, मसीह के साथ, मसीह के उस कलीसिया से जुड़ करके पवित्रता का जीवन जीऊंगा। इसका निर्णय कीजिए। मुझे स्वर्ग में बिठाया है, उस स्वर्ग का अनुभव में जीवन जीने का निर्णय करें। रोमियो का पत्र उसके अध्याय आठ वाक्य ग्यारह को पढ़ते हुए हम लोग मनन चिंतन करते हैं। रोमियो का पत्र अध्याय आठ, Romans chapter eight verse eleven. जिसने ईसा को मृतकों में से जिलाया, यदि उसका आत्मा आप लोगों में निवास करता है, तो जिसने ईसा मसीह को मृतकों में से जिलाया, वह अपने आत्मा द्वारा जो आप में निवास करते हैं, आपके नश्वर शरीरों को भी जीवन प्रदान करेगा। अर्थात पवित्र आत्मा से भरकर एक जीवन जीने का निर्णय करें, वो हमारी सहायता करेगा। पवित्र आत्मा हमें पाप में गिरने से बचाएगा, ईमानदारी का, भक्ति का, प्रार्थना का जीवन जीने की सहायता करेगा। जब पाप का अवसर आएगा, पवित्र आत्मा में याद दिलाएगा ईश्वर का वचन। पाप से दूर रहने का शक्ति पवित्र आत्मा हमें देगा। उस पुराने मनुष्य को मैंने फेंका है, वो पुराना मनुष्य मुझ में नहीं है, ये पवित्र आत्मा हमें बता कर देगा। हमें पवित्र आत्मा मसीह के साथ जीने के लिए जोड़ देगा।
निर्णय कीजिए, एक आत्मिक जीवन, पवित्र आत्मा में भर करके जीवन जीने का। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु।